आरसेस और अंग्रेसों के बीच हमेशा से 36 का आकड़ा रहा अंग्रेसी हुकूमत आरसेस के बढ़ती ताकस से इतना डर गई थी कि उसने संग की युनिफॉर्म गणवीश पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी यही नहीं अंग्रेसी सत्ता आरसेस की सभी गतिवीदियों पर खूफिया तरीके से नजर रख रही थी देश भर में संग की बढ़ती ताकस से अंग्रेस सरकार किस कदर खौफ में थी इसका अंदासा गुप्तचर विभाग की रिपोर्ट से लगाया जा सकता है गुप्तचर विभाग की रिपोर्ट के अधार पर ही ब्रिटिस सरकार ने 5 अगस्त 1940 को एक अध्या देश जारी किया इसमें भारश सुरक्षा कानून के अंतरगत किसी भी कैट सरकारी संगठन द्वारा सैनिक वर्दी पहनने और सैनिक परेड करने पर कानूनी प्रतिबंध लगा दिया गया ये आदेश सीधे सीधे संग को कुचलने का प्रयास था इस पाबंदी के बाद संग के खिलाफ देश भर में अंग्रेज सरकार के गुप्तचर विभाग को लगाया गया उनकी रिपोर्टों में साफ तोर पे ये लिखा था कि संग का वास्तविक उदेश तो अंग्रेजों को भारस से खदेड कर देश को स्वतंत्र कराना है गुप्तचर विभाग ने संग अधिकारियों के भाषनों को भी इकठा करना शुरू कर दिया राष्ट्रे अभिलेखागार में सुरक्षित रखे गए गुप्तचर विभाग की रिपोर्ट में संग और उसकी शाखाओं की पूरी जानकारे लिखी गई है ये भी बताया गया है कि किस प्रकार सरसंग चालक, गोल वलकर, छुवा छूत को मिटाने के प्रयास में जुटे थे साथ ही हिंदू समाज के सब वर्गों को एकता के सूत्र में बानने की कोशिश कर रहे थे इसी प्रकार केंद्रिय गुप्त चर विभाग की एक रिपोर्ट 13 सितंबर 1947 की है इसके मुताबिक संग का बड़ी तेजी से विस्तार हो रहा है उसकी शाखाएं अब देशी रियासतों सहित पूरे भारत में लग रही है सरकारी सेवाओं में भी संग के घुसपैट हो चुकी है और यहां तक की सेना भी इससे अच्छूती नहीं है इस रिपोर्ट में आगे लिखा था की MS गोलवलकर बड़ी तेजी से स्वेम सेवकों का संगठन खड़ा कर रहे है जो गोपनियता बरत्ते हुए आदेशों का पालन करें और जब जरूरी हो तब नेता के आदेशा अनुसार किसी भी प्रकार के काम में कूत पड़ें गोलवलकर बहुत ही सावधान, चालाक और इससे कहीं अधी शमतावान है जाहिर है अंग्रेशी सरकार की इस गोपनिय रिपोर्ट में संग पर कड़ाई से नजर रखने का निदेश दिया गया गोपचर विभाग की रिपोर्टों में 20 सितंबर 1947 को नागपूर में हुई संग की गुप्त बैठक के बारे में भी लिखा गया था रिपोर्ट में लिखा गया था कि आजाद हिंद फौज के सैनिक जब जापान की सहायता से भारत की और कूच करेंगे तो संग की संभावित योजना क्या होगी इस पर विचार किया गया था